जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। गाय तो आप जानते होंगे और दूध की पौष्टिकता के बारे में भी आप जानते होंगे, उसका दूध काफ़ी फायदेमंद होता है। लेकिन यह नहीं मालूम होगा कि गाय का मूत्र कितना फायदेमंद है। यह और भी ज़्यादा फायदेमंद है, खासकर खेती के लिए। तो दोस्तों, गाय के गौमूत्र में खेती के लिए सभी तत्व पाए जाते हैं। इसके बारे में जानेंगे तो आप आश्चर्यचकित रह जाएंगे। और जिस गौमूत्र को आप फेंक देते हैं उसे संभाल कर रखेंगे, यानी कि इकट्ठा करेंगे और उसका प्रयोग करना शुरू कर देंगे, जैसे कि गाय के दूध का आप उपयोग करते हैं। तो दोस्तों, आप इसके बारे में ज़रूर जानना चाहेंगे कि गाय के गौमूत्र में कौन-कौन से तत्व होते हैं और खेती में इसका क्या-क्या फ़ायदा होता है, यानी कि कैसे कैसे इसका उपयोग किया जा सकता है। तो दोस्तों, आइए हम इसके बारे में जानते हैं। लेकिन जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, गौमूत्र जितना खेती में फ़ायदेमंद है उतना ही हम लोगों के स्वास्थ्य के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। और इसकी खास बात यह है दोस्तों, जितना ही ये गौमूत्र पुराना होता है उतना ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो दोस्तों, हम जानते हैं कि गौमूत्र में कौन-कौन से तत्व होते हैं और कैसे खेती में इसका उपयोग होता है। तो दोस्तों, गौमूत्र में जो तत्व होते हैं वो ये हैं, जैसे कि गौमूत्र में क्या होता है, नाइट्रोजन होता है, गंधक होता है, अमोनिया होता है, तांबा होता है, यूरिया, यूरिक एसिड, फास्फेट, सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीज, कार्बोलिक एसिड आदि पाया जाता है। उपरोक्त के अलावा दोस्तों इसमें जो है लवण, विटामिन ए, बी, सी, डी, ई, ह्यूमरिक एसिड और स्वर्ण क्षार पाए जाते हैं। तो दोस्तों, कितने प्रकार के तत्व जो हैं गौमूत्र में पाए जाते हैं और इसमें सभी तत्व जो हैं हमारी खेती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, यानी कि काम में आते हैं। लेकिन प्रयोग जो है गौमूत्र का हम लोग कैसे कर सकते हैं, तो सबसे पहले हम जानते हैं कि इसका जो हम लोग बीजों का उपचार करते हैं वो आप इससे गौमूत्र से कर सकते हैं। आपको क्या है, देसी गायों के एक लीटर मूत्र को एकत्र कर उसमें 40 लीटर पानी मिलाकर यदि खाद्यान्न, दलहन, तिलहन, सब्जी आदि के बीजों को 4 से 6 घंटे उपरोक्त घोल में भिगोने के बाद खेत में बोने के बाद अगर डाला जाता है तो ऐसे बीजों का जमाव शीघ्र होता है और अंकुरण भी अच्छा होता है और पौधा भी मजबूत होता है और निरोगी भी होता है। इसके अलावा इसके और भी कई सारे उपयोग हैं, तो दोस्तों इनको भी जान लें। अगर जानेंगे तभी आपको पता चलेगा गौमूत्र के महत्व के बारे में। दोस्तों, ये फसल को सुरक्षा रसायन के रूप में अनेक प्रकार से कई तरह के कीटों से बचाता है। कीटों के नियंत्रण के लिए दो से तीन लीटर गौमूत्र को नीम की पत्तियों के साथ बंद डिब्बों में पंद्रह दिनों तक रखकर सड़ाते हैं। सड़ने के बाद इसे छान लेते हैं और छाने हुए द्रव के एक लीटर दवा में पचास लीटर पानी मिलाकर फसल पर छिड़काव करने से अनेक प्रकार के कीटों से फसल की सुरक्षा हो जाती है, जैसे कि पत्ती खाने वाले कीट, फल छेदने वाले कीट और छेदक कीट इत्यादि। इसके अलावा दोस्तों कई तरीकों से भी इसे प्रयोग कर सकते हैं, जैसे कि गौमूत्र और तंबाकू की सहायता से भी कीटनाशक तैयार किया जा सकता है। इसके लिए आपको 10 लीटर गौमूत्र में 1 किलो तंबाकू की सूखी पत्तियों को डालकर उसमें 250 ग्राम नीला थोथा घोलकर 20 दिनों तक बंद डिब्बों के साथ रख देते हैं। फिर उसे निकालकर एक लीटर दवा जो है <clears throat> 100 लीटर पानी में मिलाकर घोल को छिड़काव करने से फसल को बालदार सूढ़ी से बचाव हो जाता है। इसका छिड़काव जो है दोपहर में करना चाहिए। अब दोस्तों जान लेते हैं कि तो गौमूत्र और लहसुन की गंध के साथ कीटनाशक बनाकर रस चूसने वाले कीटों को नियंत्रित किया जा सकता है। इसके लिए 10 लीटर गौमूत्र में 500 लीटर लहसुन कूटकर उसमें 500 मिलीमीटर मिट्टी का तेल मिला देते हैं और मिट्टी के तेल पर लहसुन के पेस्ट का गौमूत्र में डालकर 24 घंटे में पड़ा रहने देते हैं। इसके बाद इसमें 100 ग्राम साबुन अच्छी तरह से मिलाकर महीन कपड़े में छान देते हैं। एक लीटर इस दवा को 80 लीटर पानी में घोलकर इस घोल के छिड़काव से फसल की जो है चूसक कीटों से सुरक्षित रखा जा सकता है। ये तो आप अलग-अलग फसलों और अलग-अलग कीटों के लिए अलग-अलग तरह की दवाई इस तरीके से बनाई जा सकती है। तो किसान भाई, जैसे आप गाय के दूध का उपयोग करते हैं वैसे ही गाय के गौमूत्र का भी आसानी से उपयोग कर सकते हैं और अपना फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों ये तो रही गाय के गौमूत्र की फायदेमंद जानकारी। लेकिन दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें, साथ ही साथ दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।